बाई सूबा का समय है आज हमको कचवडी खाने का मन है आज हम सीटी कत्वाली पर आये हैं हुए हैं और रमेश जी के दुकान है सामने देखिए बहुत अच्छा यी कचवडी बनाते हैं चलिए इनके पास चलते हैं क्या नाम है आपका रमेश तो यहां कचवडी आप बेच रहे हैं हां जी कितने जाल से बस यहीं साल भर से अच्छा किसने का है एक कचवडी बत्तीस विए क्या रहें बत्तीस एक चाहरें चलिए खिलाईए बनाईए इस तरह से बेला जाता है यह अपना उसमें सभी आइटम पीट्यूटी भराग गया है तब भराग गया है और यह पकोड़ा है छोला के साथ पकोड़ा है और आलू को कचवडिया भी है बाई कचवडी आट की एक है बत्तीस की चाहर जितना इच्छा उतना खाओ कोई मना रोब टोप नहीं है बहुत ही मस्त कुद्गू आ रही है कचवडी की जब यह कल्पी है तब आजवाब कचवडियां अब त्रुप यह बत्तीस रुपेया का चार भाई साथ ने बताया है आप दो पीस भी खा सकते हैं और एक पीस पर जो खाएगा वो चार पीस जरूर खाएगा भाई ऐसे ही गरम-गरम कचवडियां फोड़ने में मज़ा आता है वाव क्या बात है गरम-गरम कचवडियां कोई साथ टेस्ट है अच्छी टेस्ट है अच्छी टेस्ट है अब भी कचवड़ी का स्वाद लेंगे याड़ भाई कचवड़ी में बहुत अच्छी टेस्ट है हमने खाया मल्या आ गया कचवड़ी खाकर खा देते हैं तो बताते हैं भाई जब तक उंगलियों से कचवड़ीयों को फोड़ा नजाए स्वाद नहीं मिलता कचवड़ीयां महुती टेस्ट है भाई साथ खाया हमने भी खाया गरम-गरम कचवड़ीयां भाई हम मिर्जापूरी हैं दोबारा सब्जी की जवरत पड़ी जाती है और ये लोग दुकंदार जो होते हैं वो बर-बर-बर सब्जियां देते रहते हैं भाई वा क्या टेस्ट है सब्जियों में एक बार स्वाद का मजा लेने के लिए आप लोग जरूर आएं कट्वाली मिर्जापूर भाई साब की दुकान है कट्वाली शिष्टी बगल में रमेश तबियत मस्त हो जाएगा